Question number two. Construct an isosceles triangle in which the length of each of its equal side is 6.5 centimeter and the angle between them in 110. तो आपको एक ट्रायंगल बनाना है। मान लिया आपने ट्रायंगल बना लिया एबीसी का बनाएँगे। हम इसे नेम क्या देंगे? नेम नहीं दिया है तो हम कौन सा देंगे? ट्रायंगल एबीसी अब उसकी टू साइड इक्वल है, क्योंकि आइसोसेलेस ट्रायंगल होता है, उसकी टू साइड कैसी होती है? इक्वल होती है। कितने की? 6.5 की। एंड उनके बीच में जो एंगल बन रहा है वो कितने का है? 110 डिग्री का। तो आपने एक 6.5 की अब एक लाइन खींच लेंगे यहाँ पे, रफ डायग्राम बनाएँगे। 6.5 का आपने बनाया ये। और आपका जो एंगल बनेगा वो लगभग आपका जो बनेगा एंगल बनेगा वो कितने का होगा? 6.5 का। 110 डिग्री का उसमें से आपका बनना है। तो 110 डिग्री आपका कितने का आएगा यहाँ पे? 110 डिग्री। नाउ ज्वाइन करेंगे आप। यहाँ से पहले कंपास से मेजर करके इस पर आग भी लगाएँगे सिक्स कितने का? सिक्स पॉइंट फाइव के। तो आपकी एक लाइन ये सिक्स पॉइंट फाइव की हो जाएगी और एक लाइन आपकी ये सिक्स पॉइंट फाइव की हो जाएगी। नाउ you will join करेंगे। तो आपको कोई डायग्राम ऐसा आएगा आपका, इस तरह का आएगा। अब नहीं में आप दे सकते हैं यहाँ पे यहाँ पे कट लगेगा और ये आपका जाएगा ए बी सी। तो कैसे ड्रॉ होगा ये? पहले सबसे पहले हमने सिक्स पॉइंट फाइव की लाइन खींची, सिक्स पॉइंट फाइव की एक्यूरेट लाइन खींचना है। नाउ आप इस पे से 110 डिग्री का एंगल बनाएँगे, 110 का। 110 आपका किस साइड आएगा? ये आपका ऑब्ट्यूज एंगल है, तो आपका 110 इस साइड आएगा। अगर एक्यूट होता तो आपका बेंड होता, अंदर की साइड आता, 90 डिग्री से लेस होता। तो ये आपका आया। अब यहाँ पे आपको कितना है, ये 6.5 की है सेंटीमीटर की, और ये एंगल आपका 110 डिग्री का है। ये भी आपकी कितने की होनी चाहिए? 6.5 का ही होनी चाहिए। तो आप मेजर करेंगे स्केल से 6.5, आपकी थोड़ी बड़ी जाएगी यहाँ से। तो आप इस लाइन को और इंक्रीज कर देंगे, यहाँ पे यहाँ पे एक्सटेंड कर देंगे इस लाइन को, तो आपका पॉइंट मिल जाएगा। तो आप इसको नाम दीजिए ए, इसको B and C. Now joint A and C. अब ए एंड सी को आप ज्वाइन करेंगे, ये आपका, ये आपका कंप्लीट। अब you will write required triangle, required triangle is isosceles triangle. Triangle. Now third question भी देखिए। थर्ड क्वेश्चन क्या है? Construct triangle ABC with BC 7.5, AC 5 centimetre, measure C. यहाँ पे सी दिया है 60 डिग्री, तो आप कौन सा बेस में कौन सा लिखेंगे? बेस में आप लिखेंगे सी, 60 डिग्री आप पहले नीचे बनाएँगे सी से। तो आप ए सी, तो सी ए और आप बी, उस पर जो आप एंगल बनाएँगे उस पर आप यहाँ से सी से बी, तो आपका रफ डायग्राम कैसे बनेगा? यहाँ पे सी आपने लिया सी और ये आपका कितना है? ए। और उसके बाद आपने सी से आपने सिक्सटी डिग्री बनाएँगे तो सिक्सटी डिग्री अंदर की साइड बैंड होगा यहाँ पे। सिक्सटी डिग्री आपका इस साइड होगा। सिक्सटी डिग्री बनाने के बाद यहाँ से सिक्सटी डिग्री सी ई बनाया, सिक्सटी डिग्री आपका यहाँ होगा। फिर आपका क्या है, सी से सेवन पॉइंट फाइव इसी पे लेंगे, आर्क लगाएँगे सेवन पॉइंट फाइव का। क्वेश्चन नंबर थर्ड का बता रही हूँ। तो सर थर्ड क्वेश्चन आपका होमवर्क में है कि सी ए आपको लाइन नीचे ड्रॉ करनी है, ये ए सी, तो हमने सी, तो आपका क्या हो जाएगा ए बी सी, आपका ए बी सी यहाँ से ज्वाइंट हो जाएगा सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर की। आप ये वाली लाइन बनाना, ए सी यहाँ पे सिक्सटी डिग्री का होगा, देन आप इसको लेंथ ड्रॉ करना। तो आपका question number three is in your homework.